दोस्तों पहना वना जो वीडियो पार्ट वन जो वीडियो वीडियो वह देखेगा आपको पुरा समझ आजा जाएगा कि मैंने कैसे ग्रेड नाइन पे हाइपर रियनिस्टिक आई इसको ड्रो की फर्स स्टेप को अटेम्ट किया था उसके बाद बनाने के बाद मैं इस स्ट यूज की है डार्क चारकुन पैंसिन के साथ जो की सौफ चारकुन पैंसिन है और दोस्तों इसको बनाने में ना काफी महनत नगी है और बहुत टाइम कंजूमिंग है क्योंकि है पूरा बनने के बाद आपको पता चानेगा यह कितना अमेजिंग बना है और आप मुझे जो देखेगा तब ही आपको पता चलेगा और आप भी सीख जाएंगे जैसे में एक संपल्ट आर्टिस्ट हूं वैसे या आप भी बना सकते हैं इसको देखने के बाद हो सीख सकते हैं बहुत इसी है जैसे मैं पैंसिन ब्नेंडर के लिए कागज का बनाओ बनेंडर जो की करने के लिए ग्रिफाइट को या फिर चारकुन को बहुत असान रहता है उसके उपर मैं सेकंड लियर ओफ शेडिंग के लिए ब्रश का यूज करता हूँ और जो कागस का बनेंडर रेफ्रेंट्स वो मैंने घर पे ही बनाया है तो ज्यादा मेहनत नहीं लगती है उसको बना तो मैं ब्रश का यूज करता हूँ जिसके बाद ब्रश के बाद मैं पैंसिन ब्लेंडर का जहां यूज करना होता है वहां करता हूँ जरूरी नहीं हर जगा करना पड़े पर हां कहीं कहीं करना पड़ता है क्योंकि उसके लिए इक्वन और सेम शेडिंग आ जाती है अगर म फैंसल और फैपर्पनेंडर को यूज़ करता हूं तो अभी मैं जो पैंसलि मुस कर हूं यह चारकून सॉफ्ट पैंसल ब्रम्स कई अब से ऊपर ब्डस का यूज़ कर रहा हूं जिससे की ब्राब भलबिरो हो जाए शेडिन के यह डार्कनेस देने के लिए चारकुन पैंसिन, सौफ्ट चारकुन पैंसिन का मैं यूज़ कर रहा हूं तो दोस्तों मेरी आप से एक रिक्वेस्ट एक सैंस्ट और टार्टिस को मोटिवेशन के लिए सब्सक्राइब और लाइक्स की भी जरूत होती है तो फ्रेंड्स अगर आपको अच्छा लगें तो प्रीज सब्सक्राइब कर दीजेगा वैसे भी एक सब्सक्राइब करने में जाता ही यह बस देख देख के सीखा है उसके बाद मैं बनाता हूँ तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको पसंद आएगा और अगर आपके भी कोई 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 आपको पता चन्द जाएगा हाइपर रियनिश्टेक वीडियो कैसा है आइस का अगर आप नाइक करते हैं और आपको पसंद आता है तो आप इसको नाइक कर सकते हैं और सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और दोस्तों बस कंपनिट होने ही वना है वैसे तो इस स्केच को बनाने में मुझे तीन दिन के आसपास का टाइम लगा है बट मैं आपको दो पार्ट में दिखा रहा हूं पैना पार्ट मैंने अपनोड कर दिया है और अप सेकिंड पार्ट फ्रेंस ब्रश का यूज हमेशा ब्नेंडिंग के लिए करना चाहिए इससे आपको इकवन एंड अमेजिंग शेडिंग के इफेक्स देखने को मिनते हैं आप भी ट्राइ कर सकते हैं ब्रश को शेडिंग के लिए बहुत अच्छा इफेक्ट आता है पहने में नहीं करता था अब करने लगा हूँ तो यह बहुत बड़िया हाइपर रियंरिस्टिक स्केच है रियंरिस्टिक स्केच में इनका यूज करना बहुत जरूरी होता है तभी जाके इकवन एंड अमेजिंग शेडिंग आपको मिलेगी आप भी ट्राइ कर सकते हैं आपको भी इफेक्ट का प